आखिरकार बच्चन परिवार से लंबे वक्त के बाद वो तस्वीरे सामने आ गई जिसका फैंस इंतजार कर रहे थे पिछले दिनों बच्चन परिवार में कलह की खबरों से पूरा बाजार गर्म था खबरें थी कि नाराज बहु एश्वर्या ने अपना ससुराल भी छोड़ दिया था और वह अपनी बेटी को लेकर माय के शिफ्ट हो गई है बताया गया था कि एश्वर्या और जया के बीच जगड़ा काफी बढ़ गया था लेकिन अब इस बीच एश्वर्या ने अपने परिवार को जोड़ना शुरू कर दिया है हाल ही में एश्वर्या अपने पती अभिशेक बच्चन की कबड़ी टीम जयपुर पिंक पैंथर्स को सपोर्ट करने पहुँची थी इस दोरान उनके साथ अभिशेक बच्चन के अलावा ससुर अमिताब बच्चन और बेटी आराध्या भी मौजूद थी एश्वर्या अपने ससुर अमिताब के साथ बैठी थी उन्होंने बेटी आराध्या को दूसरी तरफ बैठाया हुआ था कब बड़ी के खड़े मुकाबले में अश्वर्या ने अमिताब के साथ अपनी टीम को खूब सपोर्ट किया स्टेडियम में वह अमिताब के साथ अपनी टीम का मनोबल बढ़ा रही थी अमिताब भी परिवार के साथ काफी खुश लग रहे थे हाला कि यहां जया बच्चन मौजूद नहीं थी इस से पहले अमिताब और अभिशेक आराध्या के एनुवल डे पर साथ नजर आये थे लेकिन वहां भी जया नहीं पहुँची थी माना जा रहा है कि अमिताब और अश्वर्या के बीच रिष्टे कभी खराब ही नहीं हुए अमिताब ने अश्वर्या को बहु नहीं बलकि बेटी माना है लेकिन जया और अश्वर्या के रिष्टे आज भी नहीं सुधर पाएं है हालांकि फैंस को बच्चन परिवार की ये तस्वीरे सुकून दे रही है लोग एश्वर्या की तारीफ कर रहे हैं कि किस तरह से वह अमिताब को स्टेडियम में साथ लाई इसके साथ अपनी टीम को सपोर्ट भी किया हमारे द्वारा आपको दी गई बच्चन परिवार की ये अपडेट आपको कैसी लगी हमें अपनी राय कमेंट करके जरूर बताएं ऐसी ही और खबरों से हमेशा अपडेट रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजी और वीडियो पसंद आया हूँ तो लाइक और शेर करना ना भूलें